भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष इवं सांसर श्रीमती राय ने दोनों जिले में बाढ़ पीड़ित परिवार जनों से मुलाकाद की उन्होंने लोगों को हर संभव मंद्ध दिलाने का भरोसर दिलाया है उन्होंने कहा है कि मद्ध प्रयेश के मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान खुद भीड़ दिले के बाढ़ पीड़ित शेत्रों पर नसर बनाए हुए है बाढ़ पीड़ित शेत्रों की बाढ़ पीड़ित जनता से अपील की नदी के पास कोई न चाहे बाढ़ पास्थान सद श्रीमती संधिया राई ने कहा है कि जनता धेरे पनाए रखे मुख्यमंतरी शिवरास सिंग चोहान रे अधिकारें को निर्धेश दिये प्रभावित शेत्रों सभी की सुरप्षा सुनिचित की जाए प्रभावित व्यक्तियों को भोजनवशुद जल उपलब्ध कराया जाए और यह सुनिशित करे कि प्रभावित शेत्रों में संक्रमत बिमारीयों का प्रकौप न बढ़े और जिन व्यक्तियों के घर नश्ट हो गए हैं उन्हें आश्रा इस्थल उपलब्ध कराए जाए और साथ ही घरों की मरमत में मदद की जाए विद्ध आपूर्ती पुना इस्थाफित की जाए और तूटे हुए पुल की मरम्मत की जाए तथा वेकल्पित रास्ते तैयार किये जाए संचार सुविदा पुनार इस्थाफित की जाए आवास वसल और पशो की हानी कातुरंद सर्वे किया जाए और बाढ़ रहतराशी प्राप्त कराने के लिए दोनों जिलों के बाढ़ पीड़ित परिवारु के लिए नई दिली में प्रदान मंद्री नरेंद्र मोधी जी को उन्होंने पत्र सोपा है और दोनों जिले की इस्तिति उनके संग्यान मिलाई गई है उन्होंने तदकाल भारत सरकार के और से सर्वे भेजने और साथ इमें आश्वासन दिया था और उसी के तहट दतिया जिले के बार पिडित शेत्रों में दल के अधिकारी पहुचे और उन्होंने वास्तविक्ता को देखा उसके बाद शीगरी बिंड जिले में भी आएंगे और वास्तिविक्ता को देखकर अपना प्रस्ताव भारत सरकार को भेजेंगे ताकि उनके लिए मोधी सरकार की योजनिया पहुच सके तेश के मुख्यमंत्री चोहान के संग्यान में लाकर गुडवत्ता आधार पर पुनहा निर्मान कराने का प्रस्ताव रखा उन्होंने कहा है कि मैंने संसदिय दल की बैटक में मुख्यमंत्री को विशेश रूप से आउगत कराया है कि उस पर भी पूर्ण रूप से सम्विधन शिल होकर काम कर रहे हैं श्रीमती राही ने कहा है कि मैं भी भिंड और दतिया जिले के बार पीड़ितों की आर्थिक मदद के अपनी और सिप्रधान मंत्री नरेंद मोदी का ध्यान विशेश पैकेज के लिए आकर्शित कर आएंगे ताकि उनको पूर्ण रूप से मदद मिल सके वाइस ओफ राइट्स के लिए भिंड से शाम सुन्दर उपाद्याय की रिपोर्ट